चन्नन चौहां जी, मन्च पर उपस्थेस हमारे पार्टी के वरिष नेता, कुर्पे मंत्री M.N.C. विरेंच सिंजी, हमारी पार्टी के केमरेट के मंत्री शाहिद मन्जूर साथ, सेनी जी, केमरेट मंत्री, अभी हाली में रास्तवार सांसर्थ बने सुनि नागर जी, अकुल प्रधान बिधाई गनाहिट, गौरफ सरूप, मुक्र 24 से लेकर के बहुत सारे हमारे पार्टी के अध्यक्त तयागी और दूसरे करिंबार, अश्यक जी, सैनी जी, बज़िय अक्तारी से लेकर के, सरुन्दी, अघिवाल जी बहुत सारे हमारे गुलाब मुहम्मद साथ भी बैठे हैं क्योंकि मंच पे नाम लेने लगेंगे हम सम्नों के तो मंच भी बढ़ा है और हमारे दाएवाले गोलेंगे प्रनाजी से लेकर जाओंगों कि हमारे नाम को स्कूट है इसलिए उमा किरनी से लेकर के समय समाजवादी नेता जो मंच पर बेढ़े है सामने हमें दिखाई दे रहे हैं समी समाजवादी पार्टी के जिम्मिनार कारकरता नेता साथ की और इस समाँ में उपस्चित बड़ी तर्क्यां के बुजर्ग और हमारे तमाम नौजवान साथी माता बहने और पस्कार बंदू हो मैं तब से पहले नौजवान साथी चन्नन का धन्यवाद दूना जो उन्हों में मौका दिया है हैं आपके बीच में आने का और बुला करके अपनी बात रखने का इस आजने के परिबार है और कई पीडी से आपकी मदद कर रहा है आपके बीच में काम कर रहा है बावो नलाइन सीम जिनों ने उचाईयों तक विदान सवार से लेकर के जो सबसे उची कुछे है उस बोखिमंती तक पहुंचे उनके पिदाजी हमारी पार्टी में भी रहे पार्टी का नेटन सी नहां पर किया विदाए करें सांसर भी शुन करके गए है हमसे पहले पूर्ट में तमाम हमारे सासियों ने उनके साथ रहे करके जो अनवा किया था जो उनकी साथ काम करके उनके जीवन के बारे में शर्चा की है आपसे इस परिवार ने तमाम देता दिये हैं और लगातार आपके पीश में रहे हैं सिवा की है कोई व्यक्ति उचाई इन तक तब ही पहुंसता है जब वो सेवा करता है लोगों के बीश में रहता है लोगों के दुपदर को समझता है ऐसे परिवार में बावू लाइस देंगी संजे चौहान जी और अब चंदन आपके बीश में सेवा करना चाहते हैं में विशार जोडता हूँ जब मुझे आने करने उता मिला कि उनको याद करने की एक सवा बलाई जा रही है बावू नाराइस देंगी के मैंने पुराने भाशन उनके बिधान सवा के निकल वाए और बिधान सवा में राजस मंद्री के हैस्यस से पॉक मोखिमने के हैस्यस से और जब भी मंत्री पत्र के हैस्यस से जोनोंने बाते हम रखी उनको मैं ने देखा और पढ़ने का मोका मिला जबहु वो गईबों के पहते औगाओं के पह चिंदे थे कि गईबों की समच्या का समाना कैसे हो हमारा किसान है जिसको तहसीर में जाना पड़ता है डियम के शिक्तर काड़ना पड़ता है उसके तमान सबादान कैसे हो और यही जिमिलाई है निपस्ट करने बादों की और इसी को गवर्णेंस कहते हैं कि आधिकार सरकार शिलने का तरीका क्या है जहां लोगो सहुलियत मिले अधिकारियों के शिक्कर न काड़ने पड़े किसी की सिफार्थ न करनी पड़े और काम हमारा हो जाए तो उसी को हम गवर्णेंस कहते हैं बुआदों मेरा आए जिनी यह समस्यां का समान कैसे हो लगाता है उनों में प्लास किया हमारे साथी हैं अगर सनन्द का भाशन निकल वाएंगे तो आप जानिए किस तरीके से अपने भाशनों में उनोंने किसानों के जुबबर कुछ समझ करके और उनकी तक्रीफों को जो लेखवाल पड़वाली पैसीर की लिए समझ रहे हैं जो उस समय ती आज मी हैं बदली नहीं है जितनी बदल जानी चीहती समस्या ने बदली समस्या कर बड़ी हो गई जमीन उस समय बढ़ी नहीं होगी एक परिवार के नीचे जासे जमीन रही होगी आज तो परिवार बड़ा हो गए है जो जमीन का हिस्टा है और वो भी पढ़ गया है बड़ा हो पैमाने पर पढ़ गया है हलांकि जो गरीबी का पैमाना था पहले और जो आज है वो अलग है तो गरीबी का पैमाना इसलिए आज हम तमाजबादी लोग जो मंज़ पर खटते हैं और आने वाले समय के लिए भी हम भरोसा दिलाना चाहते हैं आपको हम लोगोंने लगाताज काम किया है आने वाले समय में अगर आप हमें मौकद होगे तो इससे बैतार और अच्छा काम करके आपके बीच में दिखाएंगे जिस समय हमें कप्देश मिला जिस समय हमारे हाथ में कप्देश की सरकार आई आप जानते होगे किसकी सरकार थी हम तो बड़े सम्मान से बोलते हैं लेकिन हमारे तो मुझप परनगर में हैं के परजनों को पांच पांच लोग लाग रुपाए के चेक देने की बात कही है इसके अलावा तमाम सौगात मुझप फरनगर को देने पहुंचे हैं सीम अखिलेश यादर अपनी सरकार की उपलब्धियों का बखान करते हुए सीम अखिलेश यादर इस मंच से नजर आ रहे हैं 49 योजनाएं जिनका लोग कारपन किया है और कुछ योजनाओं का शिला नयास हुआ है तक्रीबन डेड़ हजार लोगों को उन्होंने साइकलें बाटी है 462 चात्रों को लेपटॉप बाटे हैं और इसके अलावा 270 लोगों को राष्ट्रिय पारिवारी की योजनाओं के तहत मदद दी गई है तो ये तमाम काम किये हैं अकलेश यादव ने ये बताने के लिए अपने उपलब्धियों को बताने के लिए जनता के बीच आज वो है और मुझवण अगर मैं आज हैं सीम अकलेश यादव लेकिन इसके पहले अलग अलग जगह होपा सीम की रेलिया नजर आई है वो भली बुन्दिल खंड हो या फिर उतर प्रदेश के और इलाके